Shadi ke baad ladki ke Aadhar card में पिता से पति का नाम और एड्रेस आप कैसे चेंज कर सकते हैं, वो भी बिना किसी डॉक्यूमेंट के, आज के video में आपको बताने वाला हूं। तो उसके लिए इस वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड Subscribe कर दीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन या क्वेश्चन हो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन कंप्यूटर में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आकर आपको सर्च करना है UIDAI। आपके सामने Aadhar card की ऑफिशियली website आई नंबर फर्स्ट पर, उस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ से आके अपनी लैंग्वेज चूज कर लेना है तो आप Aadhar card की ऑफिशियली website पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा update demographic data and check status का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आप इस तरीके के पेज पर पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, लॉगिन पर आपको क्लिक करना है तो आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ पर पत्नी का Aadhar card नंबर डालना है और जो ये कैप्चा लिखा है उसको यहाँ पर फिल करना है। लॉगिन विद OTP पर क्लिक करना है। आपके Aadhar card से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक OTP send किया जाएगा, उस OTP को आपको यहाँ पर डालना है, लॉगिन पर क्लिक करना है। अब आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। आप इसमें सक्सेसफुली लॉगिन होकर के आ गए हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एड्रेस अपडेट का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, अपडेट आधार ऑनलाइन और head of family based address update का। अब लड़की की नई नई शादी हुई होती है तो उसके पास कोई डॉक्यूमेंट तो होता नहीं है Aadhar card में एड्रेस अपडेट कराने के लिए। तो अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपको यहाँ पर दूसरा वाला ऑप्शन दिख रहा है head of family based address update का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस तरीके का पेज आएगा, नीचे स्क्रॉल करके आना है, नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके सामने आपके Aadhar card में जो अभी करंट में एड्रेस पड़ा होगा उसकी डिटेल्स लिखकर आ जाएगी। आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है details of HOF required for update। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है enter Aadhaar number of HOF। तो यहाँ पर आपको अपने पति का Aadhar card नंबर टाइप करना है। जैसे ही आप पति का Aadhar card नंबर टाइप करेंगे तो उनके Aadhar card से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा वो नीचे ऑटोमेटिकली टाइप होकर के आ जाएगा। आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है select HOF relation with the applicant, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आकर आपको स्पाउस चूज कर लेना है, क्योंकि इसका मतलब होता है जीवन साथी जिसमें पिता पति आता है। तो यहाँ पर स्पाउस पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। पहले हस्बैंड का नेम आता था लेकिन हस्बैंड का नेम हटके अब यहाँ पर स्पाउस का ऑप्शन आ गया है, तो आपको स्पाउस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है सिलेक्ट वैलिड डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पर आपको एक डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होगा, तो उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर कई सारे डॉक्यूमेंट दिए गए हैं, तो जो भी इनमें से अगर आपके पास डॉक्यूमेंट हो उसको सिलेक्ट कर लीजिए। लेकिन इनकेस आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म का, इस पर आपको क्लिक करना है और इसको चूज कर लेना है। दोस्तों सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म कुछ इस तरीके का होगा। इस फॉर्म को आपको डाउनलोड करके प्रिंट करके फिल करना होगा। तो इस फॉर्म का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इसको डाउनलोड कर लीजिए, फिर इसको प्रिंट कर लीजिए। अब आप इस फॉर्म को फिल कैसे कर सकते हैं, इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन पर दे दूंगा, वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख लीजिए और इस फॉर्म को डाउनलोड करके प्रिंट करके फिल कर लीजिए और उसके बाद इसको स्कैन करके रख लीजिए, या फिर अगर आप मोबाइल से एड्रेस चेंज कर रहे हैं तो इस फॉर्म का फोटो खींच के रख लीजिए। उसके बाद वापस से इसी वेबसाइट पे आ जाइए। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा view details and upload document का, इस पर क्लिक करके कंटिन्यू टू अपलोड पर क्लिक कर दीजिए और जहां कहीं भी आपका फॉर्म पड़ा हो सेल्फ डिक्लेरेशन उसको चूज कर लीजिए। उसके बाद यहां पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आप इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। यहां पर आपको I hereby पर क्लिक करना है, पे you base पर क्लिक करना है, मेक पेमेंट पर क्लिक करना है और यहां से आके आपको अपना पेमेंट कर लेना है। जहां पर आप payment net banking, wallet, cards, scan and paid या UPI, WhatsApp के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। जिसके भी थ्रू करना चाहते हैं आप उस पर क्लिक कर दीजिए और अपना पेमेंट कर लीजिए। जैसे हम यहाँ पर QR code scan करके पेमेंट कर लेते हैं। पेमेंट कंप्लीट होते ही आपके सामने इस तरीके से एक रिसीप्ट डाउनलोड होकर के आ जाएगी। इस रिसीप्ट को आपको ध्यान से रखना है क्योंकि इसमें एक SRN number लिखा होता है जो कि आगे आपको बहुत काम में आएगा। तो इस SRN number को आपको कॉपी कर लेना है, कहीं पर नोट करके रख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको होम पेज पर इसके वापस आ जाना है और यहाँ पर आपको फिर से अपडेट डेमोग्राफिक डाटा पर क्लिक करना है, लॉगिन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आकर अब आपको पति का Aadhar card नंबर डालना है। पहले पत्नी का डाला था, अब पति का Aadhar card नंबर डालना है। इस कैप्चा को फिल करना है, लॉगिन विद OTP पर क्लिक करना है। आपके Aadhar card से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक OTP send किया जाएगा, उस OTP को आपको यहाँ पर डालना है, लॉगिन पर क्लिक करना है। तो आप इसमें सक्सेसफुली लॉगिन होकर के आ जाएंगे। आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा my head of family request, आपको इस पर क्लिक करना है। तो इस तरीके का पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको SRN number डाल देना है, एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद पत्नी के Aadhar card में पिता से पति का नाम और एड्रेस चेंज करने की जो पूरी प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके Aadhar card में आपके एड्रेस को पिता से पति के नाम को चेंज कर दिया जाएगा। उसका स्टेटस भी आप ट्रैक कर सकते हैं। स्टेटस ट्रैक करने के लिए आपको उदय वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चेक आधार अपडेट स्टेटस का, इस पर क्लिक करना है। नीचे स्क्रॉल करके आना है, यहाँ पर SRN number का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। जो उस रिसिप्ट पर SRN number लिखा था, आपने जो कॉपी किया था उस SRN number को यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर कैप्चा को फिल कर देना है, सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो इसका स्टेटस आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों इस तरीके से आप पत्नी के Aadhar card में पिता से पति का नाम और एड्रेस को चेंज कर सकते हैं, वो भी बिना किसी डॉक्यूमेंट के।
तो उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन या क्वेश्चन हो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।